हलो फ्रेंज, वेलकम बैक टू में चैनल, ममता की रसुई में आपका स्वागत है, आज मैं आप लोग से सेयर करने जा रही हूँ, आलू धनिया की सबजी की रेस्पी, जो बहुत खाने में टेस्टी और चटपटी लगती है, और ये न्यू रेस्पी है, और सबको पसंद आत है घर में, तो चलिए हम बनाना सुरू करते हैं, तो उसके लिए हम यहां पे ले लिए हैं, वाइल आलू, तो आलू की साइज आप देख रहे हैं, इसको मैं वाइल करके और छिलका इसका हटा दी हूँ, और ये छोटे मीडियम साइज के आलू है, तो आपने देखी रहा है कि कितना छोटा ये आलू है, उसके बाद यहां पे छिलका हटाने के बाद, अब हम यहां पे ले लेते हैं खलवट्टा, और इसमें हमने पाच्छे लसन की कलिया ले लिया है, जिसको छिलका हटा दिया था, और हरी मिर्च ले लिया है, तीन, तो आप तीखा जितना खाते ह साथ से हरी मिर्च को लीजिए और खलबेटे में इसको मैं कूट लेती हूं तो इस तरह से आपको भी कूट कर तयार कर लेना है लासन और हरी मिर्च को तो हमने यहां इसको कूट करके और तयार कर लिया है आप देख रहांगे बारिक अब हम इसको एक प्लेट भी निकाल लेत आप चाहें तो लसन और हरी मिर्च को बारी काट भी सकते हैं मैं यहां कूट ली हूं इसको थोड़ा सा यह आप देख रहे हैं इसको मैं कूट के प्लेट भी रख ली हूं और इधर गयास के तरफ मैं कराही को चरहाद दी हूं और इसमें एक बड़े चमच वायल डाल दी थी और वायल गर्भ होने के बाद मैं छोटी चमच जीरा डाल दे रही हूं जीरा डालने के बाद अब डाल देते हैं लासुन और हरी मिर्च को हमने जो क्रास करके रख लिया था उसको इसमें डाल देते हैं कुटा हुआ तो यहां डाल करके और इसको इसमें मिक्स कर देते हैं और अब यहाँ हम एक प्याज बड़ा सा बारीक काट लिये हैं, तो आप देख रहे होंगे बारीक कटा हुआ प्याज है, बहुत महीन हमने काट रखा है, उसको मैं इसमें डाल दे रही हूँ, और डालने के बाद इसको हम भून करके और प्याज को गुलाबी होने तक इसको तो यहाँ पे देखिए प्याज हमने भून लिया है प्याज का कलर चेंज हो गया है गुलाबी हो गई है अब हम यहाँ पे डाल देंगे हल्दी पाउडर तो हमने छोटा चमच यहाँ पे हल्दी पाउडर डालना है तो बस हमने आधी से भी कम छोटा चमच हल्दी पाउडर क के विश्ज़ते, बाला चमच को पादोरेद यहाँ सीर्श सोटे तक के लिए अव यहाँ पे हमें हम थोड़ा सा धन्याम पाद़ोर को कर दाल दिया हो श्जूर को डाल community यहां पर प्रड़ इर । दाल म размiz निटीखा कंशार में रिम स्थावल ईब गानिए जूत नटाबशार को डाल दिया है उसके वाद आपे जूते चमच गल मसाला पर को डाल दिया है उसके लिए करके सारे मसालों को मैं भून लेती हूं तो हमें एक से डिर्मिया तक धीमियाज पर सारे मसालों को भूनना है तो देखिए हमने यहाँ पर सारे मसाले को भून करके और अच्छी खुसबूगाने लगी है तो सारे मसाले भून गए हैं अब मैं यहाँ पर जो आलू बॉयल करक और साथ में भूनेंगे इसको अब मैं इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देती हैं क्योंकि यहां पर हम बना रहे हैं आलु धनिया तो जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा धनिया पत्ती कमातरा थोड़ा ज्यादा होना चाहिए तो हड़ी धनिया पत्ती को हमने को आप भूनते रहे तो आलू को भून करके आप गैस को बन कर दिया प्लेट में इसको निकाल लिए है तो इसको आप रोटी चपाती किसी भी चीज के साथ खाईए चाय ऐसे भी खाईए तो बहुत ही अच्छी लगती है बहुत ही टेस्टी लगती है बच्चे को भी पसंद आती है तो आपको अगर हमारा अलू धनिया पसंद आया हो तो मेरी चानल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए फिर मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइफ्रेंट